हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari channel पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आज एक बहुत ही शानदार किताब का Book Review. दोस्तों कई टाइम से मैं देख रहा हूं बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे कह रहे थे सर ये बुक स्टार्ट करिए, Reasoning की एक बहुत ही शानदार किताब। दोस्तों आज हम करेंगे उसका कंप्लीट Book Review. बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल गौर से देखिएगा। दोस्तों ये जो बुक आपके सामने है, आपको नजर आ रहा होगा मैंने हिंदी और इंग्लिश, ये हिंदी मीडियम है, ये इंग्लिश मीडियम है, दोनों का कवर पेज आपके सामने रखा है। सिर्फ आप चेक करते रहिए, इतनी शानदार किताब है ये कि मजा आ जाएगा आपको Book Review को समझ के। एक एक चीज को ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। सबसे पहले तो ये बुक किसके लिए है, कौन पढ़ेगा इसे, किसे पढ़ना चाहिए इसे, जरा देखें बुक क्या क्लेम करती है। दोस्तों बुक के ही फ्रंट पेज पे, हिंदी हो या इंग्लिश, दोनों के फ्रंट पेज पे एज it is यूं के यूं छप गया है। दोस्तों सबसे ही ऊपर ही ऊपर बैंक के स्टूडेंट्स के बारे में दे रखा है, जिसमें ये बुक क्लेम कर रही है IBPS का CWE bank, PO, clerk, SO that is specialist officer, RRB officers, SBI PO clerical, NABARD, IDBI executive officers, सारे के सारे Banking exams के बारे में बात करी इन्होंने। इसके अलावा SSC के भी सारे एग्जाम्स, CGL का टीयर 1 एंड 2, CHSL 10+2, FCI grade 3, CPO, SI, ASI, income tax etcetera, सारे SSC के एग्जाम ले लिए दोस्तों। Insurance के एग्जाम्स इन्होंने लिए हैं, LIC, GIC, UIIC, O, AAOs, UPSC के एग्जाम्स, Railways के एग्जाम्स, मैथ के exams, math, C math, CET, SNAP, BBA, BBM, सारे बी स्कूल के एग्जाम्स, और लास्ट में दोस्तों NTSE, CLAT, hotel management. मुझे लगता है दोस्तों ये कंप्लीट पैकेज है आप सभी के लिए। आप कोई तरह की कंपटीशन की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हिंदी मीडियम हैं तो आपके लिए भी किताब है, अगर आप इंग्लिश मीडियम हैं आपके लिए भी किताब है। आप बस तैयारी करना शुरू करिए, Reasoning यह बुक आपको करवाएगी। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, इस बुक में क्या है दोस्तों। सबसे बड़ी बात, Hindi and English books are same, exact translations. ये बुक क्लेम करती है, पहले इंग्लिश में आई थी, उसके बाद हिंदी में इसका एडिशन आया था 2020 में ही। और दोस्तों मैं बता दूं आप लोगों को कि ये जो एडिशन आया था, ये बुक खुद कहती है, स्वयं कहती है कि ये हिंदी ट्रांसलेशन है एज it is, यानी इंग्लिश का एज it is रूपांतरण। इसके क्या फायदे हैं दोस्तों, अगर आप 3-4 स्टूडेंट्स एक साथ तैयारी करते हैं, आप एक हिंदी की बुक ले लीजिए, इंग्लिश की बुक ले लीजिए। जो हिंदी की तैयारी करते हैं कई बार इंग्लिश मीडियम वालों को डाउट्स नहीं पूछ सकते क्योंकि क्वेश्चन हिंदी में दे रखा होता है। इंग्लिश के स्टूडेंट्स हैं, हिंदी को डाउट नहीं पूछ सकते हैं। अब तो सेम चैप्टर का सेम नंबर क्वेश्चन दोनों किताब में सेम है, हिंदी वालों के लिए भी और इंग्लिश वालों के लिए भी। आप देख सकते हैं it's a huge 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 source of questions. Huge, कितना ह्यूज है दोनों दोस्तों, दोनों ही किताब मोर देन 1100, ऑलमोस्ट 1200। ये 1200 में कुछ 16 पन्ने कम है और ये 1200 में कुछ 16 पन्ने ही ज्यादा हैं। दोनों पेज में 32 का डिफरेंस है, but still my point is a huge source of books. आप देख सकते हैं बहुत बहुत बड़ी किताब है, बहुत मोटी किताब है, लेकिन इसके अंदर आपको कोई टॉपिक मिस नहीं होगा। आप बस पढ़ते चले जाइए, आप करते चले जाइए। चलिए दोस्तों लिए चलता हूं, क्या है इस किताब के अंदर। इस किताब के अंदर टू सेक्शंस हैं। इसको verbal reasoning and non verbal reasoning कहते हैं। किताब का जो कवर है वो खुद भी यही कहता है, a modern approach for verbal reasoning and non verbal reasoning. Verbal reasoning को दो पार्ट में डिवाइड किया है दोस्तों, जनरल मेंटल एबिलिटी जो जनरल Reasoning आती है, एक लॉजिकल डिडक्शन, वो सारी चीजें हम अभी देखेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि कंटेंट में क्या है। बुक के टेबल ऑफ कंटेंट्स का एज इट इज शीट मैं आपको स्कैन करके आपके सामने लेके आया हूं। एक एक के बारे में हम जान लेते हैं दोस्तों। श्रृंखला पूर्णता यानी सीरीज कंप्लीशन, मैंने हिंदी का इसलिए लाया हूं जिससे कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आ जाएगा। इंग्लिश वाली बुक में सिर्फ इंग्लिश का था, तो हमने हिंदी की बुक का एज इट इज जो पूरा टेबल ऑफ कंटेंट है वो स्कैन करके आपके सामने रख दिया है। दोस्तों एनालॉगी आप देख सकते हैं, एनालॉगी इसमें जितने सारे टाइप होते हैं, सीरीज में जितने सारे टाइप होते हैं, ये सीरीज दोस्तों Reasoning की सीरीज है, ये ध्यान रखिएगा। एक मैथ्स की सीरीज आती है बैंकिंग एग्जाम में, वो नहीं है ये, ये सीरीज कंप्लीशन है जो Reasoning की सीरीज है, जो SSC के काफी सारे एग्जाम्स में, एयरफोर्स के काफी सारे एग्जाम्स में आती है। तो दोस्तों ये आपके सामने दे रखा है, सीरीज है, उसके बाद एनालॉगी है, और एनालॉगी के भी 9 टाइप्स हैं, और उसके अलावा अतिरिक्त प्रश्न यानी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं। इसके बाद अगर हम बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट चैप्टर आता है हमारे पास क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन SSC का एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, वो भी इस किताब में आप देख सकते हैं 5 डिफरेंट टाइप्स दे रखी है। मतलब इस किताब के अंदर एक चैप्टर, चैप्टर के अंदर जितने टाइप्स हैं उस टाइप्स को अलग कर दिया है। और आप बिलीव नहीं करेंगे दोस्तों, एक एक टाइप पे मोर देन 50, मोर देन 100, किसी में तो टू टू हंड्रेड क्वेश्चंस एक ही टाइप के दे रखे हैं। आपको इससे ज्यादा क्या चाहिए कंपटीशन एग्जाम के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग, और जितनी भी प्रकार की कोडिंग डिकोडिंग अभी तक एग्जाम में आ चुकी हैं वो सारे टाइप्स इसके अंदर अवेलेबल हैं। इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों ब्लड रिलेशन। ब्लड रिलेशन में दोनों टाइप के दे रखे हैं।
coded blood relation, general blood relation, indicating या पॉइंटिंग टुवर्ड्स वाले ब्लड रिलेशन, सारे टाइप के ब्लड रिलेशन इसके अंदर समाहित हैं। ब्लड रिलेशन के बाद हम बात करें दोस्तों पजल्स आप देखिए, आप देख सकते हैं पजल्स के सारे, जिसमें हम सिटिंग अरेंजमेंट से लेके हर तरह की पजल्स जो हैं इसमें गिवन है, विद एग्जाम्पल्स हैं, विद क्वेश्चंस हैं, विद सॉल्यूशंस हैं। इसके बाद हम बात करें दोस्तों इनपुट आउटपुट एक टॉपिक आता है बहुत सारे एग्जाम्स में, वो भी यहाँ पे गिवन है, जिसका नाम दिया है sequential output tracing. Next topic की बात करूं दोस्तों डायरेक्शन सेंस टेस्ट। मेरे को ऐसा लगता है ये ऑलमोस्ट हर एग्जाम में जहां Reasoning है वहां डायरेक्शन टेस्ट है, और डायरेक्शन में भी आप बिलीव नहीं करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस आप देख सकते हैं, 20 पेजेस सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शंस के हैं। तो आप समझ जाइए इतनी मोटी किताब में इतना बड़ा सेंस सिर्फ डायरेक्शन के दे रखे हैं, all the questions are covered. इसके बाद हम बात करें दोस्तों वेन आरेख, जिसे इंग्लिश में वेन डायग्राम कहते हैं, इसके भी दोनों टाइप इसमें गिवन है। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों आपको तो अल्फाबेट टेस्ट, ये बहुत सारे एग्जाम में आता है। इसका बेसिक से लेके एडवांस सारा के सारा जो अल्फाबेट टेस्ट है वो इसी के अंदर गिवन है। आप बस देखते जाइए, कम से कम छह टाइप के क्वेश्चंस इसमें दे रखे हैं और टाइप के क्वेश्चन एक्सप्लेन कर रखे हैं, एक्सप्लेन करने के बाद एग्जाम्पल्स हैं और एग्जाम्पल्स के बाद एक्सरसाइज हैं। मतलब इससे ज्यादा किसी भी स्टूडेंट को कुछ नहीं चाहिए। इसके बाद हम बात करें दोस्तों अल्फा न्यूमेरिक सीक्वेंस पजल, ऐसी भी कुछ पजल्स हैं जो एग्जाम में आती हैं, वो भी आपको इसमें गिवन है। इसके अलावा जो नंबर बेस्ड यानी नंबर, रैंकिंग, टाइम सीक्वेंस, इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको पता है रैंकिंग एंड ऑर्डर बहुत सारे स्टूडेंट्स को बड़ा ही कंफ्यूज कर देता है, उसके भी बहुत सारे क्वेश्चंस इसके अंदर गिवन है, बिल्कुल भी मिस नहीं करने हैं आपको। इसके अलावा और बहुत सारे मैथमेटिकल क्वेश्चंस, मैथमेटिकल ऑपरेशंस जो एग्जाम में आते हैं Reasoning में टू द पॉइंट, वो सारे के सारे इसके अंदर गिवन है। तो दोस्तों बस आपको एक ही काम करना है, बस इस बुक को अच्छे से करते चले जाना है। आप अगर इस किताब का ये समझ लीजिए हर एक्सरसाइज का 50% भी कर देते हैं, मुझे नहीं लगता कि कोई भी हर एक्सरसाइज का 50% कह रहा हूं, कोई भी एग्जाम आपसे मिस होगा, ये मैं कह सकता हूं। इसके अलावा दोस्तों लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स, ये भी SSC के लिए स्पेशली, SSC के लिए स्पेशली एक टॉपिक आता है और एक क्वेश्चन तो पिछले 2-3 वर्षों से लगातार आ ही रहा है और कई वर्षों से आ रहा है, लेकिन लास्ट 2-3 इयर्स बहुत कंसिस्टेंटली आ रहा है। उसके भी 2 नंबर का एक क्वेश्चन पूरा कंप्लीट करवाया गया है। अरिथमेटिकल Reasoning दोस्तों, इसमें जो गणना के, आयु के, एज रिलेटेड, डेटा रिलेटेड जितने सारे क्वेश्चन हैं जो Reasoning में आ सकते हैं, वो क्वेश्चंस आपको गिवन है। इसके अलावा दोस्तों मिसिंग कैरेक्टर को इंसर्ट करना, ये भी क्वेश्चन आपने देखे होंगे, बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं, वो भी है इसके अंदर। डेटा सफिशिएंसी, मैं मानता हूं Banking एग्जाम के अंदर ये स्पेशली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन अगर आप एमबीए आदि कैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसका बेसिक डेटा सफिशिएंसी यहीं से क्लियर हो जाएगा, तो वो भी इसमें गिवन है, मतलब इसने वो पार्ट भी नहीं मिस किया है। उसके अलावा एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये एक ऐसा पोर्शन है Banking में काफी बार आता है, वो भी इन्होंने इंक्लूड किया है। मतलब कोशिश की है दोस्तों एकदम 360 डिग्री Reasoning हर जगह के हर टाइप के क्वेश्चन को इंक्लूड किया गया है। इसके बाद ये तीन टॉपिक हैं दोस्तों, assertion and reasoning, situation reaction test और verification of truth of statement. आप अगर क्लैट का एग्जाम दे रहे हैं, अगर आप एमबीए या कोई भी मैनेजमेंट एग्जाम्स दे रहे हैं, वहां ये तीनों बहुत ज्यादा जरूरी हैं। आपके जो बहुत ही ट्रेडिशनल Banking और SSC उनमें नहीं आते हैं, लेकिन ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन से अलग हटके यूपीएससी के एग्जाम्स आप देंगे, आरएएस के एग्जाम्स आप देंगे, Reasoning जहां जहां आएगी वहां की लेवल ऑफ Reasoning को इंक्रीज यहीं से किया जा सकता है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों लॉजिकल डिडक्शन क्या है। लॉजिकल डिडक्शन में सबसे पहले तो लॉजिक गिवन है। लॉजिक में अगर आपको ध्यान हो सिलोजिज्म, जी ये चैप्टर आपने शायद बहुत बार सुना होगा, सम ए आर बी वाले टाइप के वो क्वेश्चंस गिवन है। उसके अलावा स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट, अजम्पशंस, ये अजम्पशन वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। कोर्स ऑफ एक्शन, ये भी चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। कंक्लूजन्स, कंक्लूजन से खत्म नहीं है दोस्तों, उसके अलावा भी आपको conclusion from passage, theme detection, causes and effects. आपको बता दूं Banking का बड़े से बड़ा एग्जाम अगर आप ले लें, एमबीए के एग्जाम आप ले लें, एएफ कैट और इस तरह के जो एग्जाम होते हैं जो एयरफोर्स के लिए हैं, उनके लिए भी कारगर साबित होगा। तो this book is touching each and every exams as claimed on the cover. Cover page पर जो जो क्लेम किया है उस सभी को क्लेम कर, उसको उस सभी को कवर करते हुए है ये। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें नॉन verbal reasoning, ना गैर भाषिक जिसे हम कहते हैं दोस्तों, नॉन वर्बल में सीरीज, सीरीज के बाद नॉन वर्बल एनालॉगी और नॉन वर्बल क्लासिफिकेशन, इसके बाद दोस्तों एनालिटिकल Reasoning, इसके साथ साथ दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है SSC के एग्जाम के लिए मिरर इमेज, वाटर इमेज, इसके अलावा spotting out the embedded figure, अगर आपको ध्यान हो एक फिगर के अंदर कौन सा फिगर है ढूंढना है आपको, वो भी इसमें गिवन है। इनकम्प्लीट पैटर्न भी आपको गिवन है, paper cutting, paper folding, figure matrix, ये सारी के सारी चीजें यहाँ पे हैं। उसके अलावा रूल डिटेक्शन, आइडेंटिकल फिगर का ग्रुपिंग करना, मतलब अगर पुराना नया सभी SSC का पोर्शन उठा दिया जाए कोई चीज मिस नहीं की गई दोस्तों। क्यूब्स एंड डाइसेस मुझे लगता है बहुत ही जनरल क्वेश्चन है SSC के, यूपीएससी के, स्टेट पीएससीज के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उनको कवर करते हुए। डॉट सिचुएशन एक ओल्ड टॉपिक है SSC का। उसके अलावा वर्गों और त्रिभुजों का निर्माण, construction of squares and triangles, चित्र निर्माण यानी फिगर फॉर्मेशन एनालिसिस। तो देखा दोस्तों हमने बहुत ही वाइड इसका स्प्रेड है इस किताब का, और नंबर ऑफ क्वेश्चन दोस्तों आप इमेजिन कर सकते हैं, इट्स ऑलमोस्ट 1200 पेजेस बुक, तो बहुत सारी चीजें इसमें टच की गई है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये तो हुआ हमारा खेल। सबसे महत्वपूर्ण देखिए क्या होता है, जब इतनी बड़ी किताब है, सारी किताब को अगर आप ग्रैस्प करना चाहेंगे तो न तो कर पाएंगे, डिसअपॉइंट भी होंगे। ये जो मैंने वीडियो बनाया है उसके पीछे का बहुत बड़ा रीजन ये है दोस्तों कि इस बुक को करना कैसे है। सबसे पहले first find out which chapters come under the competitive exams you aspire. भैया आप क्या पढ़ना चाहते हो वो इस किताब में से निकालो, न कि ये किताब आपको क्या पढ़ाना चाहती है। ये किताब तो SSC वाले को भी पढ़ा रही है, कैट मैट जैट वाले को भी पढ़ा रही है, स्नैप वाले को भी पढ़ा रही है, यूपीएससी को पढ़ा रही है, SSC के सारे चैप्टर्स ले रहे हैं। क्या हम सब में पढ़ना चाहते हैं? नहीं दोस्तों, हमें केवल वही चैप्टर्स पढ़ने हैं जो हमारे काम के हैं। एक मोटा मोटी ओवरव्यू अगर मैं कंपटीशन एग्जाम को इस तरह से डिवाइड करूं कि SSC टाइप के जो एग्जाम्स हैं जिसमें हम SSC ले सकते हैं, जिसमें हम यूपीएससी के एग्जाम्स ले सकते हैं, जिसमें हम जो स्टेट पीएससीज होते हैं उसके एग्जाम ले सकते हैं, इवन आपके जो स्टेट में पटवारी के एग्जाम्स होते हैं, स्टेट्स में अलग अलग टाइप के जो एग्जाम्स आते हैं उनका एक टाइप अलग ले लेता हूं और एक Banking का टाइप अलग ले लेता हूं। तो मैं अभी आपको सारे चैप्टर्स में मोटा मोटी डिफरेंशिएट करा के बता देता हूं कि कौन सा चैप्टर कहां काम आने वाला है। तो हम ये देख लेते हैं कि कौन कौन से एग्जाम्स के लिए आपको क्या क्या पढ़ना है। दोस्तों यहां पे सबसे पहले मैंने लिया है verbal reasoning का जनरल मेंटल एबिलिटी। यहां आप देख सकते हैं बड़े बड़े रूप में ये SSC है, ये SSC है, ये SSC है। कोडिंग डिकोडिंग के कई सारे टाइप दोनों के काम आएंगे दोस्तों, Banking के भी आएंगे, SSC के भी आएंगे। बट ये मैं चीजें बहुत क्लियर बता रहा हूं, इनमें से Banking में कुछ भी नहीं आता है। ब्लड रिलेशन अगेन बोथ आप Banking के लिए भी पढ़ सकते हो, SSC के लिए भी पढ़ सकते हो। कोडेड वाली जो ब्लड रिलेशन है वो Banking में काम आएगी, मेरी बात को नोट करिएगा, कॉपी में नोट कर लीजिएगा। कोडेड वाली ब्लड रिलेशन Banking में ज्यादा काम आएगी, अदर ब्लड रिलेशन जो है वो SSC में ज्यादा काम आएगी। पजल टेस्ट कुल मिला के इसका जो मोटा मोटी पार्ट है वो Banking में ही है दोस्तों। Banking जो है it is all about puzzle test, लेकिन इसका जो इजियर लेवल है मैं बता दूं, आसान जितनी भी है, आसान पजल्स, बहुत ही इजी लेवल की पजल है, वो कभी-कभी SSC में आती है, लेकिन आसान वाली, टफ वाली नहीं आएंगी, मेरा कहना मान लीजिए आप। उसके बाद सीक्वेंशियल आउटपुट ट्रेसिंग, ये कुल मिला के Banking में ही आता है, ये कभी SSC में नहीं आता है। तो मोटा मोटा मैंने आपके सामने डिवाइड कर दिया। और आगे देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, ये मैं पहले भी बता चुका हूं दोस्तों, ये Banking SSC में हर जगह है, दोनों जगह एक एक क्वेश्चंस आते हैं इसके। लॉजिकल वेन डायग्राम्स दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ SSC का पोर्शन है, ध्यान रखिएगा। अल्फाबेट टेस्ट Banking में आ जाता है कभी-कभी, लेकिन SSC का मेजर रोल है। SSC वाले स्टूडेंट्स इस टॉपिक को अच्छे से कर लें। अल्फा न्यूमेरिक सीक्वेंस पजल ये आमतौर पे आपको SSC में ही मिलेगा। इसके बाद हम बात करें रैंकिंग, ये कभी-कभी Banking में आ जाता है, अदरवाइज ये भी पूरा SSC है। मैथमेटिकल ऑपरेशन ये भी SSC है, समटाइम्स कभी-कभी Banking में आता है एक आध क्वेश्चन कोई दो पांच सालों में, अदरवाइज मुख्य तौर पे ये भी SSC है। लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स ये सिर्फ और सिर्फ SSC है। तो आप मोटा-मोटा देखेंगे कि SSC का पोर्शन ज्यादा है इस किताब में। इसके बाद हम बात करें दोस्तों अरिथमेटिकल Reasoning, ये कंप्लीटली SSC में आता है। Banking में अरिथमेटिक जो है मैथ्स में ज्यादा आती है। इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर ये भी SSC का पार्ट है। डेटा सफिशिएंसी मुझे याद नहीं ये कभी SSC में आया है, ये Banking में ही आता है, मेंस तक के लेवल का आ जाता है। एलिजिबिलिटी टेस्ट केवल मात्र Banking में आता है, SSC में नहीं आता है। Assertion and reasoning, situation reaction, ये ना तो SSC का पार्ट है ना ही Banking का पार्ट है, ध्यान रखिएगा। ये सब, ये जो तीनों टेस्ट हैं ये other than these exams, CLAT आदि दूसरे जो एग्जाम्स हैं वहां यूज लिए जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों लॉजिकल डिडक्शन। यहां आपको Banking ही Banking मिलेगी दोस्तों। लॉजिक Banking में है, स्टेटमेंट आर्ग्यूमेंट्स Banking में है, अजम्पशन Banking में है, कोर्स ऑफ एक्शन Banking में है। ये कभी-कभी SSC का आता है, ये कभी-कभी SSC में आता है। इसके अलावा conclusions Banking, deriving conclusion from passages अभी आजकल आ चुका है Banking के अंदर, ध्यान रखिएगा। ये थीम डिटेक्शन भी आजकल Banking में आ गया है, कॉजेज एंड इफेक्ट Banking। तो ये कंप्लीट जो यूनिट है, second unit of first part, totally dedicated to Banking. इसमें से कुछ जगह मैंने बताया ये SSC के लिए भी है, ये SSC के लिए भी है। अब बात करते हैं नॉन वर्बल। दोस्तों नॉन वर्बल पिछले आठ नौ वर्षों से Banking में खत्म हो गई है, Banking में आती ही नहीं है। मेरी बात को कान खोल के सुनिएगा, ये जितने सारे चैप्टर्स लिखे हैं ये सब SSC के लिए हैं, कुछ भी मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ये सारे के सारे SSC के हैं। ये जरूर कहना चाहूंगा कि दोस्तों ये थोड़ा ओल्ड है, आजकल नहीं आता है। इवन ये, ये सब ओल्ड चैप्टर्स हैं, ये आजकल के जो, क्योंकि पहले क्वेश्चन पचास आते थे, आजकल पच्चीस Reasoning के क्वेश्चंस आते हैं, ये थोड़े पुराने टाइप के क्वेश्चंस हैं, ये नहीं आते हैं। इवन जो स्टार्टिंग में लिखे हुए हैं सीरीज, एनालॉगी, क्लासिफिकेशन, इवन ये वाला पोर्शन, ये these are less frequency. Even these two पहले बहुत आते थे।
लेस फ्रीक्वेंसी हो गए हैं। तो आजकल ये लेस फ्रीक्वेंसी, लेस फ्रीक्वेंसी है, बाकी वाले क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं, लेकिन पढ़ना सभी को है। ये डॉट सिचुएशंस आदि तो नहीं भी पढ़ेंगे चलेगा। तो यहां मैंने आपको अच्छे से डिवाइड करके बता दिया कि क्या चीज है। अब बात करते हैं इस किताब में अच्छा क्या है। दोस्तों all the questions are with answers and solution where required. जहां जहां सॉल्यूशन चाहिए वहां आपको इसमें गिवन है। तो हर क्वेश्चन का आंसर है इस किताब में, इस बात पे निश्चिंत रहिए। Loads of example and question आप देख सकते हैं। 1200 पेजेस की किताब है, कमी तो है ही नहीं। इसके अलावा दोस्तों टू द पॉइंट थ्योरी, बहुत भारी थ्योरी वाली किताब नहीं है ये। आपको थ्योरी टू द पॉइंट है, फिर सीधा एग्जाम्पल्स पे आओ और क्वेश्चन हो, दैट्स इट। इतनी अच्छी लगी मुझे बात, नहीं तो थ्योरी ही थ्योरी समझाती रहती है कुछ किताबें। उसके अलावा एग्जाम पैटर्न, और सबसे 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 इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में, कौन से ईयर में, कौन से एग्जाम में कौन से क्वेश्चंस आए हैं, ये आपको इससे पता चल जाएगा। तो इससे अच्छा क्या है, मतलब क्वेश्चन के बाद में अगर लिखा रहता है तो एक तो क्वेश्चन पे आपका कॉन्फिडेंस भी स्ट्रांग हो जाता है, नंबर वन। और नंबर टू जो बहुत ज्यादा जरूरी है बता दूं आप लोगों को कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने ही चाहिए। आपको पता चलता है कि इस तरह के क्वेश्चन इस तरह के एग्जाम में आते हैं। और दोस्तों आगे बढ़े, व्हाट नॉट टू मिस, मैं ये देख पाया हूं दोस्तों नॉन verbal reasoning, दोस्तों सुपर्ब एक्सप्लेनेशन है। मैंने देखा नॉन वर्बल के जितने सारे क्वेश्चंस हैं आंसर के साथ एक्सप्लेनेशन बहुत ही सुपर्ब है। नॉन वर्बल जिस भी एग्जाम में आती दोस्तों, अगर आप कोई एग्जाम दे रहे हैं, Railways का एग्जाम दे रहे हैं, Banking का एग्जाम, Banking में तो आजकल आता नहीं है, SSC का एग्जाम दे रहे हैं, पटवारी का एग्जाम दे रहे हैं, किसी भी स्टेट पीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, अगर आपको नॉन वर्बल पढ़नी है दोस्तों, this is the best book, superb explanation है, बहुत शानदार। उसके अलावा दोस्तों ये जो नॉन वर्बल की है, SSC एस्पिरेंट्स के लिए, एयरफोर्स के लिए, Railways के लिए, कोई भी एग्जाम के लिए, ओवरऑल ये जो पूरी किताब ही है ये बहुत ही बढ़िया है। SSC, railways, air force, no doubt at all, nothing a doubt, not a single bit का डाउट नहीं है दोस्तों, इतनी शानदार किताब है ये। थोड़ा सा और आगे बढ़ें तो दोस्तों अभी इसमें मिसिंग क्या है, इतनी सारी अच्छी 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 बातें करी, कुछ ये भी तो समझ लें क्या गड़बड़ है दोस्तों। Banking का लेवल और जो बी स्कूल के एग्जाम्स का लेवल, इवन आप में यहां यूपीएससी भी लिख सकते हैं, उसके लेवल तक वहां नहीं पहुंच पाई। उसका बहुत बड़ा रीजन है दोस्तों, ये जितने भी एग्जाम्स हैं ये रेगुलर अपडेट होते हैं। बुक को देखते हुए मुझे ऐसा लगा इसमें बहुत ज्यादा अपडेशन की जरूरत है। मैंने लिखा update non verbal not included in bank exams, लेकिन स्टिल आप बिलीव नहीं करेंगे जो नॉन वर्बल के चैप्टर शुरू के तीन चार शुरू होंगे, आप देखेंगे loads of questions with bracket में लिखा है SBI 2002, Banking 2005, ऐसा करके बहुत सारे क्वेश्चंस हैं।
जब तक स्टूडेंट को आप ये क्लैरिफाई नहीं करेंगे कि आजकल नहीं आता है, तब तक उसका कोई फायदा नहीं है। स्टूडेंट जरूर कंफ्यूज होगा। जब हम कह रहे हैं ये क्वेश्चन SSC में आते हैं, बुक के अंदर वो देखता है कि Banking में उस साल में आ चुका है। आप बिलीव नहीं करेंगे दोस्तों, 2011 के बाद का उसमें एक भी ईयर नहीं लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि नॉन वर्बल पूरा के पूरा पोर्शन स्क्रैप्ड कर दिया गया है Banking एग्जाम में से, और वहां पे मैक्सिमम Banking के ही ब्रैकेट में लिखे हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। थोड़ा सा गुमराह करने लायक है। मतलब मेरा ये पॉइंट है, आपने मेरे वीडियो को देख लिया तो आपको पता है अच्छे तरीके से, आप अपने फ्रेंड को जरूर इसको शेयर करिए, आपके फ्रेंड को भी पता चले। इस बुक में बहुत कुछ दे रखा है, बहुत अच्छे से दे रखा है, लेकिन Banking लेवल के लिए या बी स्कूल्स या यूपीएससी के लिए, बी स्कूल्स का मेरा मतलब है मैट कैट जैट के लिए, not a very appropriate book, क्योंकि लेवल नहीं है वैसा। ऑल्दो ये सारी बातें कहने के साथ साथ दोस्तों बेसिक्स कैन बी क्लियर्ड, ये पक्की बात है। और कुछ नहीं तो Banking के जो स्टूडेंट्स हैं बेसिक क्लियर करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैं जब आपको बता रहा था कि इसके चैप्टर्स में क्या-क्या है, तो आपने देखा इसमें SSC का पोर्शन ज्यादा है, Railways आदि का पोर्शन ज्यादा है, Banking का उतना नहीं है, बस ये हमें समझना है। तो ओवरऑल मैं अगर बताना चाहूंगा, बिगनर्स एक्सपर्ट सभी के लिए है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इसमें। आप स्टार्टिंग कर रहे हैं, आप जीरो लेवल हैं, आप कोई भी लेवल के स्टूडेंट हैं, आपके लिए है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ओवरऑल व्यू इतना ही देना चाहूंगा मैं, आपको पता अगर है कि कौन-कौन से टाइप ऑफ क्वेश्चन मेरे काम के हैं तो ये बहुत अच्छी किताब है। मेरी बात को फिर से सुनिए, अगर आपको टाइप ऑफ क्वेश्चन पता है तो ये बेस्ट किताब है आपके लिए, और अगर आपको नहीं पता है तो एक्चुअली आप खो जाएंगे किताब के अंदर, गुमराह हो जाएंगे, आप अलग डायरेक्शन में चले जाएंगे, ये पक्की बात है। तो आपको जो मैंने बताया ये ये क्वेश्चंस हैं, इसका एक बेस्ट तरीका बता रहा हूं दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सर्च करिए नेट पे, आइडिया लग जाएगा, उसके बाद इससे करिए दोस्तों। प्रैक्टिस के लिए मैं बता रहा हूं, Banking हो या SSC हो या कोई भी हो, प्रैक्टिस के लिए बहुत शानदार किताब है, you must go and buy it. एक चीज जरूर कहना चाहूंगा, मैंने जनरली देखा है ऑनलाइन पे इसकी थोड़ी, अ, रेट्स ज्यादा हैं, हाई है। अगर आपके वहां पे कोई लोकल में कोई अच्छा सा बुक सेलर हो तो आपको अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा, ये जरूर कहना चाहूंगा। ओवरऑल अगर मुझे कहा जाए कि बुक को कितने मार्क्स देने चाहिए, मैं डेफिनेटली साढ़े चार देता हूं। उसका रीजन है दोस्तों, ह्यूज सोर्स ऑफ क्वेश्चंस, ये बात पक्की है। आधा मार्क्स सिर्फ इसलिए कि थोड़ा अपडेशन रिक्वायर्ड है। बाकी एस चांद और एस वन पब्लिकेशन और RS Aggarwal की जितनी सारी बुक्स आती हैं, they are huge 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 help for every student aspiring for competition. Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.